अली भाई को लेते हैं। अली भाई क्या कहना चाहेंगे?
हर्ष भाई मेरी आवाज़ आ रही है आपको?
बिल्कुल ठीक आ रही है, जल्दी-जल्दी बोलें क्या कहना चाहेंगे आप?
हरीश भाई मैं पहले तो ये कहना चाहूँगा मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आपका भी और गालिब भाई का भी और मैं
ओ हो हो! अच्छा, बड़ा किसका है? ये हमारा ये हमारा एक रिचुअल बन चुका है कि ग़ालिब के ज़्यादा बड़े फैन हैं या मेरे?
नहीं नहीं सर मैं बेसिकली आपका एज इंडिविजुअल फैन नहीं हूँ। आप ये कह लें कि जो आपके आर्गुमेंट्स हैं, जो आपकी बात है, उसका फैन हूँ, जो आप डिबेट करते हैं और सुनते हैं जिसको।
वही, वही मतलब है वही मतलब है। अच्छा, अच्छा, वही वही वही।
हाँ मैं ये कहना चाहूँगा आप जरा ज्यादा टॉलरेट करते हैं, जैसे अभी ये भाई को टॉलरेट कर रहे थे आप, एक ही बात वो बार बार रिपीट कर रहे थे, तो गालिब भाई जरा थोड़ा सा ना एग्रेशन दिखा जाते हैं वो, लेकिन बात जब लोग लेम एक्सक्यूज कर रहे होते हैं तो फिर वो।
गर्म हो जाता है। <laughs> आप आपका फीडबैक आपका फीडबैक ग़ालिब तक पहुँच जाएगा।
अच्छा सर मैं बेसिकली मुस्लिम सर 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 अच्छा सर बेसिकली मैं मुसलमान हूँ और शिया मुस्लिम हूँ मैं, और मेरा बड़ा पक्का और कामिल यकीन है इस्लाम पे, और शिया मुस्लिम होने के नाते मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करना चाहूँगा।
अच्छा। अच्छा।
और पहले मैं वैसे एक बात बताना चाहूँगा, मुझे ऐसा लगता है कि एथिज्म की तरफ जो लोग आ रहे हैं वो वही लोग आ रहे हैं जिनको वो चीज़ें बताई नहीं जाती, या वो इस्लाम में वो चीज़ें पढ़ते नहीं हैं जो फ्लाज हैं, या उन्हें हिस्ट्री का इतना आइडिया नहीं होता।
हुँ।
जब वो आप लोगों के पास आते हैं, आप उन्हें चीज़ें बताते हैं, तो उनका बिल्कुल दिमाग जो है ना वो एक वो कहते हैं कि यार ये चीज़ें तो हमें मौलवी बता ही नहीं रहा था। वो मस्जिद में जब जाते हैं, जुम्मे का खुतबा सुनते हैं, वो उन्हें सिर्फ अच्छी अच्छी बातें बताई जाती हैं। वेर जब एक शिया मुस्लिम को आप देखते हैं, वो मजालिस अटेंड करता है, वो जब तारीख पढ़ता है, वो चीज़ें देखता है, उसे पता है कि सहाबियों में भी फ्लाज थे, इवन के नबियों से भी जो पॉइंट्स हैं जहाँ पे जाके उन्होंने कुछ ऐसी चीज़ें की हैं जो कि आर्ग्यूएबल हैं, डिस्कस की जा सकती हैं, वो पॉइंट पे मतलब कि जिस पे टेबल टॉक की जा सकती है, तो उनमें बात को समझने का लेवल कुछ और होता है रेदर देन एक सुनने की तरफ। वो फिर वही आ जाएगा, मन सब नबियन फक्तुलहू, वो कहेगा बस गर्दन काट दो जिसने बात की है। लेकिन जो एक शिया मुस्लिम है वो सुनेगा बात को कि हाँ यार उसे पता है कि खिलाफत के लिए लोग लड़े हैं, उसे ये पता है कि किसने किसको कत्ल किया है, उसे ये पता है कि उमैया डायनेस्टी जो आपके पास बनु उमैया थी उसने किस किस का कत्ल करवाया है, इनमें क्या फ्लाज थे, इन्होंने या यहूदियों को जो कत्ल किया है उनके बच्चों को, या जो भी मामला थे वो एक खास एक रीजन की वजह से यानी जस्टिफाइड उन्होंने अपने तरीके से किए होते हैं।
अच्छा।
लेकिन एक शिया का एथिस्ट होना बहुत मुश्किल है मुझे लगता है, क्योंकि उसे पहली चीजें काफी हद तक चीजों का आइडिया होता है, और फिर वो अपने जो है ना एक उसने अपने आप को कन्विंस किया होता है इन चीजों के ऊपर, और मंतिक के साथ किसी चीजों को लेके चल रहा होता है। रेदर देन जो दूसरा बंदा है एक सुन्नी है, वो यही सोच रहा होता है कि यार सब कुछ अच्छा है, जो मेरा दीन है वो तो परफेक्ट है, उसके अलावा जो है वो सारे बंदे जो है वो जीरो हैं, वो क्रिश्चियंस भी जीरो हैं, और क्या नाम है यहूदी भी जीरो है, हर दूसरा बंदा जो है ना वो उसको जीरो कंसीडर करता है। इसके बारे में सर मैंने आपसे पूछना था।
ये देखें, ये वही बायस है जो सुन्नी भी यही कहेगा अपनी सुन्नीज़्म के बारे में। और आपने मेरा ख़्याल बड़ा इसको सिंपली देखा है क्योंकि बहुत सारे एक्स मुस्लिम जो हैं वो शिया भी हैं। अ, मेरा ख़्याल ज़ारा के शिया है, अ, अली रिज़वी शिया है, एक्स शिया, आर्मिन नवाबी एक्स शिया है। अम, मेरा ख़्याल से मोहम्मद सईद भी मेरा ख़्याल एक्स शिया ही है। तो बहुत सारे लोग एक्स शिया भी हैं और अगर आपकी ये हम मान लें कि शियों को पता होता है कि उनके बारे में क्या है अ, लेकिन देखें देखें गालिब भाई वाला। <laughs> तो ये अनफॉर्चुनेटली जो आपने देखा ना, आपको ये प्रॉब्लम्स शायद आप मुझे टॉलरेट भी इसलिए हमें ज़्यादा कर जाते होंगे क्योंकि मेरी सुन्नी बैकग्राउंड है तो मैं सुन्नी ब अ, सहा सित्ता की किताबें खोल के बैठता रहता हूँ, तो मु मुझे कुछ शियों की किताबों का इतना इल्म नहीं, लेकिन कुछ मैंने पढ़ी भी भी हैं।
जी। जी सर।
पढ़ी हुई अ, किताबें नहीं पढ़ी हुई, कुछ एक्सर्प्ट्स देखे हुए हैं। और जैसे वो बड़ा मशहूर अ अ अ, नहजुल बलाग न नहजुल बलागा का जो एक वो वाक़या है कि हज़रत अली एक दफ़ा वो तलवार चलाने लगे, तो उनको किसने उनका रोक लिया, फरिश्ते ने पता नहीं उनका हाथ रोक लिया, क्योंकि अगर वो ना रोकते तो वो ज़मीन काटती हुई ना स्प्लिट ओपन हो जानी थी। तो
सर सर लेकिन ये बातें हम नहीं मानते। इस तरह की चीज़ें
नहीं, लेकिन ये लि हाँ, लेकिन ये लिखी हुई है ना ये बातें इस तरह की, तो प्रॉब्लम आप सारे नहीं नहीं, एक सेकंड एक सेकंड मेरा मेरा पॉइंट सुन लें मेरा पॉइंट सुन लें।
सर लेकिन अ, हम उसकी डिबेट तो कर सकते हैं।
इस तरह की जो सारी बातें हैं, वो तो फिर बड़ा कन्वीनिएंट हो जाता है ना, इसको कहते हैं हाउ कन्वीनिएंट कि जो बातें आपको नहीं पसंद आती हैं, आप उनको कहते हैं कि हम ये वाली बात नहीं मानते, तो वो बहुत सारे मॉडर्न सुन्नी मुसलमान भी जो हैं, वो नहीं मानते। जो कुरानिस्ट एक निकली है, फ़िक़ निक फ़िर्क फ़िरका निकला है कुरानिस्ट का, वो इसलिए निकला ना, हम उनके सामने बुखारी मुस्लिम खोल-खोल के रखते रहते हैं, वो बागी होते रहते हैं।
जी सर। जी।
वो कहते हैं हम सिर्फ़ कुरान को मानते हैं।
सर।
तो फिर आप अगर आप कुरान पे भी चले जाएँ तो कुरान के अंदर भी बड़ी ऐसी चीज़ें हैं जो कि अनफॉर्चुनेटली सही नहीं है। अब शियों का ही दावा है कि बहुत सारी आयतें अ, बहुत सारे कुरान के चैप्टर्स जो हैं वो वो उस्मान ने नहीं इंक्लूड किए, ये कुरान मिसिंग है। तो अ, हाँ, तो ये ये सारी जो बातें हैं इस तरह की, तो इससे अनफॉर्चुनेटली आपका जो दीन है और हमारा जो सेंट्रल क्लेम जो है, सेंट्रल क्लेम ही मेरा स्पेशली ये है कि खुदा के ऊपर कोई भी खुदा हो, पहले तो उसका कोई सबूत ही नहीं है।
बिल्कुल सर।
दूसरा फिर हम देखते हैं कि कुरान के अंदर मैंने इसमें अपनी जो बुक लिखी है उसके अंदर मैंने फोकस कुरान पे किया, मैं तो हदीसों पे इतना गया ही नहीं। अ, रसूल अल्लाह की ज़िंदगी के हवाले से अ अ, तबरी और उस पे ए, इब्न इस्हाक पे गया हूँ, लेकिन जो साइंटिफिक मिस्टेक्स हैं कुरान में, जो इखलाकी मिस्टेक्स हैं कुरान में, मिस अखलाकी मिस्टेक्स नहीं, अखलाकी बुरी रवायात जो हैं, लौंडी-शौंडी, औरतों की गवाही आदि, मार पिटाई, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये तो इससे तो शिया भी आज़ाद नहीं हो सकता।
जी सर। जी सर।
तो सर let's suppose हम कहते हैं कि जो आप ही कहते हैं ना कुरान कंपाइल हुआ है और हमने भी पढ़ा है, तो हो सकता है ये ह्यूमन ह्यूमंस ने खुद जो उस वक़्त के लोग थे उन्होंने खुद ऐड कर दिया हो, असल में ये कुरान ना हो।
हाँ, नहीं हो सकता, बड़ा कुछ हो सकता। अम, कई लोग कहते हैं कि ये कुरान जो है इट्स इट्स इसकी ऑथरशिप जो है मल्टीपल लोग हो सकते हैं। बहुत सारे लोग, कई रिफॉर्मिस्ट हैं जो कहते हैं कि कुछ आयतें बाद में ऐड, ऐड की गई अबू बकर और उमर की एक्सपेंशनिज्म को प्रमोट करने के लिए या उसकी फेवर लेने के लिए।
जी सर। जी।
काइंड ऑफ लाइक जो अफगान जिहाद हुआ था, हमने भी कुरान को पीछे रख दिया, बस वो वाली जिहादी आयतें दिखा दिखा के मदरसे में पढ़ा पढ़ा के स्कीमें। तो ये तो बड़ा इजी टू कॉम्प्रीहेंड है कि ऐसा भी हो सकता। लेकिन प्रॉब्लम फिर वहीं पे आ जाती है, फिर हम उसमें चले जाते हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाएगी, फलाना स्कॉलर कुछ कह देगा, फलाना हिस्टोरियन ये कह देगा, फेथ का मामला आ जाएगा। मैं तो कहता हूँ इतना सिंपल आर्गुमेंट है against all religions, and let's just focus on our favourite one.
hmm.
ये जो मिस्टेक्स हैं कि सूरज जमीन के गिर्द घूमता है, दिन और रात का और सूरज और चांद के मदार का जिक्र हो रहा है, सूरज का कौन सा मदार है जिसका दिन और रात से ताल्लुक है?
जी सर। जी सर।
ठंडा पा, मीठा पानी कड़वे पानी में मिक्स नहीं होता। इंसान जो मनी जो है वो रिब केज और उसके पीछे से आती है, उसकी जवाबात सारों ने दिए हुए हैं, मुसलमान अपॉलोजिस्टों ने दिए हुए जवाब।
जी सर।
क्या आप अपने दिल पे हाथ रख के कहें कि यार ये इन जवाबों की मंतक बनती है कोई कि नहीं बनती? तो अब छोड़ दें आप पॉलिटिक्स में जाने पे। इसीलिए तो मुझे, मैंने तो जो रसूल अल्लाह की पोस्ट डेथ जो वाकयात है ना, अबू बकर, उमर, उस्मान, उनको मैंने सरसरी तौर पे पढ़ा हुआ है, मैंने उसको इतना डिटेल में भी नहीं पढ़ा हुआ, because chapter वहीं पे खत्म हो जाता है रसूल अल्लाह की जिंदगी जब खत्म होती है।
जी।
जो कुरान के अंदर जब आप कुरान को पढ़ लें, चैप्टर वहीं पे खत्म हो जाता है, फिर तो इरेलीवेंट हो जाता ना।
जी।
ये सुन्नी शिया का जो मसला है, वैसे ये मैं बड़े अरसे से ये कहना चाहता हूँ, मुझे कभी मौका नहीं मिला, मेरा ख्याल से मैंने एक दो दफा कहा हुआ कि अगर मैं, मेरा बिलीफ हो जाता ना इस्लाम पे, फर्ज ये सारी चीजें जो इग्नोर हो जाती कि ये जो साइंटिफिक मिस्टेक है, इखलाकी बुराइयां जो कुरान में लिखी हुई हैं, अगर ये सारी चीजें मैं और अल्लाह पे अंधा यकीन हो जाता तो मैंने तब शिया हो जाना था, सुन्नी नहीं था होना।
जी सर। जी सर।
उसकी वजह ये है कि अगर आप रसूल अल्लाह को मानते हैं तो जाहिरी बात है आप रसूल अल्लाह की आल औलाद को भी उन्हीं से प्यार करेंगे।
जी सर। बिल्कुल।
वो अबू बकर और उमर तो सेकेंडरी लोग हैं ना।
जी सर।
तो तो और और अच्छा चलो अबू बकर उमर को अली का तो खिलाफत का मसला था ना, तो जो इमाम हसन के साथ हुआ, इमाम हुसैन के साथ जो हुआ, जो उनके साथ हुआ, अब उसकी खातिर माविया से, माविया की खातिर इमाम हुसैन से पंगा लेना, अभी इसकी क्या लॉजिक है?
जी, जी। जी सर। जी।
I don't understand that.
Ji sir.
So ये अगर मैं होता, वो लेकिन ऑब्वियसली मुझे तो खैर उस पर भी पूरा यकीन है, मैं लॉजिकली स्पीकिंग कि इमाम हुसैन अगर थे, ये वाकई वाकया करबला हुआ या ना हुआ, but why would you give care to Yazid और इमाम मुआविया, सॉरी मुआविया की आल से, why would you show allegiance to them?
ji sir. जी सर। हाँ जी। ji.
ये make it doesn't make sense to me.
sir.
तो अगर मैं होता तो वो होता, but anyway problem is far deeper than that, far far simpler than that.
सही।
अल्लाह मियां का कोई सबूत नहीं है, कुरान की साइंटिफिक गलतियां, कुरान में बुरी इखलाकी बातें, that's it.
सर।
मेरे नजदीक ये इससे मैं कन्विंस नहीं हूं। मेरी जो डिबेट होनी है हकीकत चू के साथ, उसने ये चीजों को डिफेंड करना है, उसने डिफेंड करना है कि टॉर्चर करना ठीक है, लौंडी रखना ठीक है, उसने इन चीजों को डिफेंड करना है।
सर।
अब ये तो मैं कभी मान ही नहीं सकता, चाहे आप जो मर्जी लॉजिक खोल के बैठ जाएं।
सर, let suppose मैं अभी आप ये क्वेश्चन करते हैं कि अ, शायद वाक़या करबला हुआ भी है कि नहीं हुआ, तिरसठ हिजरी का ये वाक़या है। और आप अगर देखें, गालिब भाई भी कहते हैं, आप भी कहते हैं, तारीख तबरी भी डेढ़ सौ हिजरी के बाद लिखना स्टार्ट हुई है।
हम्म।
हमारा ये ईमान है कि आइमा तो चले हैं, बारह इमाम आए हैं और ये साढ़े तीन सौ चार सौ तक चले हैं, ठीक है। और ज़ाहिर बात है कि अगर आप देखें कि हमारे वालिद साहब ने हमें कुछ बात बताई होगी और उनके वालिद साहब ने कोई बात बताई, जैसे यहाँ पे बड़ा चलता है कि मेरे दादा ने सन पैंसठ की जंग लड़ी है, तो हर बंदे के दादा ने यहाँ पे पाकिस्तान में सन पैंसठ की जंग लड़ी हुई है, तो वो हम आगे भी बताएंगे जी कि हमारे दादा ने दो, हमारे परदादा ने पैंसठ की जंग लड़ी थी।
हम्म।
तो कुछ चीजें होती हैं जो कि फैमिली रवायात में भी चल रही होती हैं, तो करबला तो हुआ होगा sure.
But they're quite open, but they're but they're quite open to exaggeration, they're quite open to देखें वो भी जो बंदा आपके सामने आज फर्ज करें दावा करता है कि मेरे दादा ने पैंसठ की जंग लड़ी वगैरह, we are alive in the same period. In Karbala's point we are, हम अलाइव उस पे भी नहीं है जो ये बातें बता रहे हैं कि ये हुई है, उनकी भी उनकी भी लिखी हुई बातें हम तक आ रही हैं।
ji बिल्कुल सही।
सो अगेन मुझे इसमें इतना इंटरेस्ट नहीं है, I just say मैं उसको एज अ स्केप्टिक देखता हूं। मेरे नजदीक जो मैंने आपको बताया, मेरे नजदीक प्रॉब्लम तभी खत्म हो जाती है जब रसूल अल्लाह फौत होते हैं, खत्म होगी बात। जो बातें कुरान के अंदर लिखी हुई हैं, unfortunately very sorry to say, scientifically भी बड़ी गलत है और मॉरली तो बिल्कुल ही गलत है।
जी सर।
कोई बंदा अपनी बीवी बेटी की शादी नहीं करेगा, नो आई नो शिया नहीं मानते इस बात को, या कोई बंदा नहीं चाहेगा कि उसकी बेटी का उसका जो दामाद है अपनी बेटी के ऊपर तीन सौतने और ला के रख दे।
सही। जी सर।
तो ये हजरत मोहम्मद ने खुद, हजरत मोहम्मद ने, रसूल अल्लाह ने खुद हजरत अली को इजाजत नहीं दी कि फातिमा को ला के सौतन दो।
जी सर। लेकिन ये लाइफ में नहीं हुआ ना सर, ये देखें। जी बिल्कुल।
ये हमारी बुखारी मुस्लिम की हदीस है कि कि रसूल अल्लाह ने कहा मुझे तकलीफ होगी, जिस चीज से फातिमा को तकलीफ होगी उससे मुझे तकलीफ होगी, जाहिर बात उन्हें तकलीफ ही होगी।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
नहीं सर, मैं प्रूफ ये बेसिकली करना चाह रहा हूँ, आर्गुमेंट ये है मेरा कि ये कहते हैं ना कि मोहम्मद एग्जिस्ट ही नहीं करते थे। मैं उस पर कहना चाह रहा हूँ कि अगर करबला जैसे भी एग्जेजरेट ना करें, एक एक इंसिडेंस हुआ तो करबला से पीछे फिर अली भी होंगे, अली के साथ फिर मोहम्मद भी होंगे, तो यानी उस लोग के तो थे ना। मैं गालिब भाई अक्सर ये बात करते हैं कि मुआविया जो था उससे स्टार्ट हुआ है और उससे पहले उन्होंने खुद बनु उमैया ने और बनु अब्बास ने खुद जो है वो पिछले सारे जो है ना वो जनरेट कर लिए, खुद से सारी चीजें लिख ली। मैं उसके बारे में कहना चाह रहा हूँ, तो वो आर्गुमेंट यहाँ फॉल्स हो जाता है।
No, it doesn't false तो नहीं ना होता वो। देखें वो एक एक कंजेक्चर है ना दोनों तरफ से। I mean evidence is not convincing enough for for either part.
ji.
So again as I said आप ये गालिब से बहस करें उसके ऊपर क्योंकि मुझे तो इसमें कोई इंटरेस्ट है ही नहीं कि मक्का इधर था या उधर था, क्या रसूल अल्लाह का वाकई वजूद था या नहीं था। वी क्योंकि मैं एकेडमिक हिस्टोरियन नहीं हूँ। I will look into the जो एक एस्टैब्लिश्ड हिस्टोरियन फैक्ट बनेगा, I will accept it. लेकिन इस पे भी कोई फैक्ट नहीं रहेगा, इसके ऊपर भी बहुत डिबेट होती जाएगी। इसलिए मेरे नजदीक जो इस्लाम का जो केस है वो वहीं पे शुरू में खत्म हो जाता है, जो मैंने आपको बताया।
सर आपने जैसे गॉड की बात की, अल्लाह की बात की, अगर हम let's suppose कहते हैं कि देखें एथियस्ट तो चलें ज- जब से शुरू से चल रहे होंगे, इसमें बहुत सारी फिलोसफी है, ग्रीक माइथोलॉजी है, वो भी खुदा को मानते थे, किसी ना किसी तरीके बहुत सारे खुदा हैं। हम अगर कह दें कि ये एक अगर एक गॉड को हम एक सिंपली कहते हैं फोर्स, मैं एक लोकल कॉलेज में यहाँ पे फिजिक्स भी पढ़ाता हूँ, तो अगर हम देखें फोर्स एक चीज है, हमें कहते हैं एक ताकत है, तो हम ये पढ़ते हैं कि एक फोर्स जो है वो कभी खत्म नहीं होती, चेंज होती है, एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है, कन्वर्टेबल होती है पॉइंट से दूसरे पॉइंट में।
हम्म।
तो ये ग्रेविटेशन है आपके पास जो है चार्जेस के दरमियान की फोर्स है जिसे कूलम्स लॉ कहते हैं, और ये और कुछ ऐसी चीजें जैसे आपके पास मेराज है, तो हम उसे एग्जेजरेशन ना माने तो टाइम डायलेशन तो है, ये तो प्रूव कर चुका है, स्टीफन हॉकिंग भी प्रूव कर चुका है। तो कुछ चीजें तो कुरान में या इस तरह की जो चीजें आती हैं या
नहीं, कोई टाइम डायलेशन कुरान में नहीं है। कहाँ है कुरान में टाइम डायलेशन?
सर ये मेराज ही है, यही है ना बेसिकली मेराज हदीस में यही।
नहीं, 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 मिराज ये नहीं है, मिराज ये नहीं है। मिराज तो सिंपली यही कहता है कि रसूल अल्लाह घोड़े पे बैठ के ऊपर गए हैं। वो तो उसको आप लोगों ने उसको तोड़ के बनाया कि जब वो वापस आए तो टाइम इधर स्लो हो चुका था, बल्कि उसका भी उल्टा है कि टाइम तो उसके लिए स्लो होता है जो ऊपर जाता, नीचे वालों के लिए तो टाइम तेज हो जाता।
बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म। तो सर ये इसके बारे में अगर हम इसको एक एक खुदा को एक फोर्स मानते हैं, let's suppose कि एक वो फोर्स है जिसकी वजह से सब कुछ हुआ है, let's big bang करवाने वाली फोर्स भी वही थी, तो वो तब तो हम ये कह सकते हैं कि शायद खुदा का एक वजूद हो सकता है, वो फोर्स की फॉर्म में हो।
ये भी ये तो ये बहुत बड़ी गलती है ये। यार हो तो होने को कुछ भी हो सकता है ना तेरा।
नहीं तो सर फिर दोनों दोनों मैं कह रहा हूँ दोनों चीजें तो वो फिर ऑन बोर्ड ही आ जाएंगी ना, इकट्ठी आ जाएंगी यार खुदा हो भी सकता खुदा नहीं भी हो सकता, तो फिर हमें दोनों तरफ पार्शियलिटी दिखानी चाहिए।
हाँ, तो ठीक है। हाँ, नहीं, नहीं, वो हाँ, तो वो हाँ, ये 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 आर्गुमेंट आपने argument from irrelevance, god of irrelevance पता नहीं सुना है मेरा कि नहीं सुना। तो अगर हम एक पॉसिबिलिटी छोड़ देते हैं कि खुदा हो सकता, जस्ट फॉर the argument से खुदा हो सकता, लेकिन वो ये वाला खुदा नहीं हो सकता।
जी।
जो ये गल बोंगियाँ मारता है कि सूरज और चाँद का मदार है और दिन और रात को अल्लाह ने ब बनाया।
सही।
मीठा पानी, कड़वा पानी मिक्स नहीं हो सकता। एम्ब्रियोलॉजी के गलत स्टेप्स ब ब बयान किए हैं कि पहले हड्डियाँ आती हैं, फिर गोश्त आता है, जो कि गलत है, साइमल्टेनियसली होता है।
सही।
जो कि अ, मनी जो है वो सीने अ, ब पसलियों और अ, रीढ़ की हड्डी के दरमियान बनती है। टेस्टिस का क्या वहाँ पे बनती है भाई, ये क्या बात हुई? अम, अ, अगर आपने ये कुछ लोग इसकी बयान ये देते हैं कि इसका मतलब नहीं, नहीं जो फ्लूइड है वो तो उधर से ही जाता है ना इधर से, नीचे टेस्टिस में।
हम्म हम्म हम्म
तो ये ऐसे हुआ कि मैं आपको कहूँ कि गाड़ी कहाँ बनती है? आप कहो कांगो के जंगलात में बनती है। हैं कांगो के ये गाड़ी फोर्ड की गाड़ी या तो अमेरिका में बनी है, जापान की गाड़ी जापान वो नहीं, नहीं जो उसके अंदर जो रबड़ होता है ना, वो दरख्त रबड़ जो है वो रबड़ के दरख्तों से आता है जो अफ्रीका में है, मेरा ख़्याल इंडिया में भी है, थाईलैंड में भी है, उन जगहों पे आता है। इस वजह से मैंने आपको कहा। ये क्या लॉजिक हुई? आपने मनी जहाँ पे अगर टेस्टिस में बनती है, पोटली में <laughs> अगर वहाँ पे बनती है, आप वो बताएँगे ये ये यहाँ पे कहाँ पे मनी बन रही है, ये क्या है ये?
सही। जी सर।
तो इस तरह की बेतहाशा गलतियाँ जो हैं, वो ज़मीन चप का कहीं पे गोल का नहीं बताया गया।
सही।
यानी सेफ खेला गया, दोनों तरह से सेफ खेला गया।
हम्म हम्म।
चपटा भी नहीं कहा गया, ए ए एक्सप्लिसिटली चपटा भी नहीं कहा गया और गोल तो कहा ही नहीं गया। तो चपटा कारपेट से उसकी मिसाल दी कि कारपेट को बिछा दिया हमने ज़मीन को कारपेट की तरह स्क्रॉल्स की तरह अ, बि बिछा दिया।
जी सर।
वो बिछी तो चपटी चीज़ ही होती है। तो ये वाला खुदा नहीं हो सकता जो आप कह रहे हैं। अगर फॉर the argument सेक अगर हम ये कह देते हैं कि खुदा है, तो वो ये वाला नहीं हो सकता। आप लास्ट वर्ड।
सर बस सर थोड़ा सा दो चार मिनट और, और दें। इसी में मैं कहूँगा जैसे साइंस तो देखें अपग्रेड कर रही है। Let's suppose हम नाइनटीन सेंचुरी में पढ़ते थे कि एटम एटम से निकला वो इंडिविजिबल है, इसको डिवाइड नहीं किया जा सकता। बाद में उसके भी तीन हिस्से हो गए, अब ट्वेंटी सेवन पार्टिकल्स इससे ज्यादा चलते जा रहे हैं। अब सबसे छोटा पार्टिकल क्वार्क्स है। तो मे पॉसिबल है आहिस्ता आहिस्ता साइंस अपग्रेड होते होते यहाँ तक आ ही जाए। मतलब कि मैं एक पॉइंट दे रहा हूँ कि अभी तो हम कंफर्मेशन तो साइंस पे तो कर नहीं सकते। जो नाइनटीन सेंचुरी के बंदे तो मर गए, उन्हें तो यही लगा होगा कि यार एटम इंडिविजिबल है।
नहीं लेकिन नहीं वो वो ठीक है। ये ये पॉइंट आपका गलत हो जाता ना। वो मैं फिर आपको दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि वो खुदा हो सकता कोई और खुदा हो, वो ये वाला फिर भी नहीं हो सकता। जब इसने गलती कर दी है ना
वही वही खुदा मान लेते हैं हम, let's suppose हम वही खुदा मानते हैं।
हाँ, वो वाला मान ले अल्लाह मियाँ नहीं।
हाँ, वो उस, उसको वो चलें उसको एक एक्स नाम दे देते हैं हम।
हाँ।
मेरा ये मैं अप, मैं अपनी आइडियोलॉजी बताता हूँ, उस नाम को अल्लाह नाम नहीं देते, एक एक्स नाम दे देते।
एक्स देते थे।
वो ये सब कुछ मतलब कि एक फोर्स है जो कि सब कुछ कर रहा है।
राइट।
और बाकी मानना तो तौहीद को मानना है ना, बाकी सारे लोग उनमें तो फ्लाज मसाइल वो तो चलते रहेंगे और चलते आएंगे।
नहीं तो हम नहीं, हम ये भी मान सकते हैं, हो सकता है 2 खुदा बहन-भाई हों, ये भी हो सकता है।
दो भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं।
हाँ, 4 भी हो सकते हैं।
अगर अगर दो चार भी हो सकते हैं, चार उसी एक चीज से तो निकले होंगे।
हाँ, हाँ, होंगे हाँ। हुँ।
हाँ, वो कोई भी अगर एक भी होगा तो किसी चीज़ से तो निकला होगा ना।
वो बिल्कुल, वो जहाँ से निकला होगा हम उस खुदा को मान लेते हैं।
अच्छा, फिर हाँ, फिर तो किधर जाएगी ये बात?
फिर कहीं पे एक जगह तो जाके सर स्टॉप होगी ना, कहीं तो उसका वो
नहीं, नहीं, नहीं होगी ना। नहीं ना इसीलिए तो हम आपको कहते हैं कि खुदा का होना ज़रूरी नहीं है।
सर वो उसकी सर्च करते रहते हैं ना हम, कहीं तो जाके वो रुकेगा।
हाँ, अगर कहीं पे भी कहीं पे भी रुकेगा तो कहीं पे नहीं वो तो उसके लिए कहीं पे रुकने का तो मकसद ये है ना कि अस्यूम करना होगा कि कोई खुदा है।
आ, आप
मैंने इसका सिंपल सॉल्यूशन आपको ये दिया हुआ है कि अगर हम मान लें कि कोई खुदा है, तो वो खुदा भी सिंपल बिगिनिंग से शुरू हुआ होगा।
जी सर।
ये कप जो है खुद नहीं बन सकता, लेकिन इसके अंदर जो एटम्स हैं वो तो नेचर में होंगे।
जी सर। हाँ जी, बिल्कुल।
ठीक है?
जी सर।
एटम्स जो थे वो तो नेचर में होंगे, तो उसी तरह जिस चीज़ से खुदा बना है, चाहे वो मैटर है या एंटी मैटर है, जो भी चीज़ है, that must have existed in some form.
जी सर।
Complicated form में नहीं हो सकती वो।
जी सर। सही।
कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म के लिए आपको स्टेप बाय स्टेप इंक्रीमेंट्स चाहिए। तो ये हो सकता है, this is more likely purely from philosophical point of view कि एक सिंपल बीइंग था जो कि कॉम्प्लेक्स बीइंग पे चला गया और कॉम्प्लेक्स इतना हो गया कि ही बिकेम अ गॉड, जिसको हम गॉड तसव्वुर करेंगे।
सही। सही।
ये हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि एक कप जो है एकदम से आ गया, जो गॉड जिसको आप गॉड कहते हैं ना, हमें एथियस्टों का मज़ाक उड़ाते हैं ना।
सही। सही। नहीं सर, हम उसको गॉड कह ही नहीं रहे सर। हम हम वो वो सिंपलेस्ट चीज़ जो है ना हम।
हाँ। लेकिन अल्लाह वाला गॉड हाँ, लेकिन वो अल्लाह वाला गॉड नहीं होगा ना। अल्लाह की तो तफ्स अल्लाह की तो बयान हो चुकी हुई है ना, जो उसकी अल्लाह मियाँ की जो अ, फ़ज़ीलतें हैं या अल्लाह मियाँ की जो सिफ़ात हैं, वो तो बयान हो चुकी हैं। उन्होंने हमेशा से है, कहाँ से आया किसी को नहीं पता। हमेशा से कॉम्प्लेक्स है, कायनात से ज़्यादा बड़ा है, वगैरह, वगैरह। उस वो सारी चीज़ें जो हैं वो तो एक्सप्लेन हो चुकी हैं। वो जो भी खुदा डिस्कवर होगा वो ये वाला नहीं होगा। एक्स भी होगा ना, वो एक्स का नाम अल्लाह कभी भी नहीं होगा, या यावे कभी नहीं होगा, कृष्णा कभी नहीं होगा। ठीक है? Wrap it up sir. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।